चेहरे की खूबसूरती को लेके तो यार हमेशा टेंशन होती है और फेस्टिवल सीजन आने वाला हो तब तो टेंशन बिल्कुल यहाँ से यहाँ पहुँच जाती है कि क्यों हमारा फेस जो है ऐसा हो रहा है, चाहे उसमें पिंपल हो रहे हैं, एक्ने हो रहे हैं, और जिनको सालों से झाइयाँ हैं वो साल में एक टाइम पीरियड ऐसा आता है जब वो टेंशन ना बिल्कुल एक पीक लेवल पे पहुंच जाती है क्योंकि झाइयाँ ठीक नहीं हो रही हैं। Hello everyone, welcome to Upasana Ki Duniya. कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे हैं, सबकी लाइफ बहुत अमेजिंग चल रही है। जी हाँ, फेस्टिवल सीजन आने वाला है और मैं बैक टू बैक आपके चेहरे को खूबसूरत बनाने की कोशिश कर रही हूँ अपनी Home Remedies के माध्यम से, और डेली कुछ नई रेमेडीज़ लेके आ रहे हैं। फेस के रिलेटेड रेमेडीज़ लाने का एक जो मेरा सबसे इम्पॉर्टेंट कारण है वो ये है कि हर किसी का चेहरा रिस्पॉन्स अपनी तरह से करता है हर रेमेडी के लिए। हमें नहीं पता कौन सी रेमेडी हमारे लिए सूटेबल हो। तो आज की रेमेडी एक यूनिवर्सल रेमेडी होने वाली है। उसमें ऐसे इंग्रेडिएंट होंगे जो पिंपल एक्ने से भी आपको बचाएंगे, जो आपके झाइयों पे भी काम करेंगे, जो आपके डार्क सर्कल पे भी काम करेंगे, जो आपकी स्किन की अनइवन टोन को भी क्योर करने में हेल्प करेंगे। और मुझे पिछले कुछ दिनों से बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं, मैम इकाइथोसिस पे वीडियो बनाइए। डेफिनेटली बहुत जल्दी बनाऊंगी, पर फिर भी जिनको उसकी वजह से भी पिगमेंटेशन है तो जो मैं आज आपको लेप बताने वाली हूँ, आपको उसको फेस पे इस्तेमाल करना है और आप सिमिलर वे में बॉडी पे भी उसका यूज़ कर सकते हैं, जिनको अकेंथोसिस है, इकाइथोसिस है, जो भी प्रॉब्लम उनको डेवलप हो रही है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें लाइकन प्लेनस का इशू होना स्टार्ट हो गया और लाइकन प्लेनस की वजह से उनके स्किन में डिस्कलरेशन स्टार्ट हो गई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले छोटा सा एक एक्सप्लेनेशन है, वो ये है कि देखिए कोई भी हमें बीमारी होती है वो धीरे धीरे करके बढ़ती है। जब यहाँ स्टार्ट होती है तो हम इग्नोर करते हैं, फिर यहाँ पहुँचती है हम कुछ ऐसा सप्लीमेंट लेते हैं उसे दबा देते हैं, फिर वो कुछ टाइम में और ज़्यादा उभरती है और करते करते वो इतना लेवल पे पहुंच जाती है और हम डिप्रेस्ड होते हैं। तो उस डिप्रेशन को जो वो प्लेट्यू डेवलप हो गया हम उसे ब्रेक कर सकते हैं जस्ट होम रेमेडी से, जब आप फॉलो करना स्टार्ट करेंगे। लेकिन होम रेमेडी आपको सपोर्ट करेंगी और प्रॉपर ट्रीटमेंट क्योर करेगा। अगर आप बिल्कुल बिगनिंग फेज में हैं तो definitely you can permanently cure your problem, either it's acne, pimple, whatever it is, you can completely cure with the help of home remedy only. तो आज की रेमेडी का जो सबसे पहला इंग्रेडिएंट है वो है चावल का आटा। अब आप घर पे पीसिए, लेकिन चावल इस्तेमाल करने हैं जो कि राशन वाले चावल आते हैं, बिल्कुल हल्के चावल आते हैं जिसमें वाइट वाइट पूरा पाउडर आता है। बासमती रिफाइंड, इतने रिफाइंड राइस यूज़ नहीं करने हैं जिसमें स्टार्च की मात्रा ज़्यादा हो, ताकि हमारा चेहरा जो है हम उसे जो जिस लेवल पे क्लीन करना चाह रहे हैं वो हो जाए। आपको क्या करना है, आपको दो चम्मच लेना है चावल का आटा।
उसमें आपको ऐड करना है एक चुटकी Cinnamon Powder, यानी कि दालचीनी का पाउडर। क्यों? क्योंकि जिन भी लोगों को एक्ने वैक्ने हो रहे हैं उसको प्रोटेक्ट करने के लिए और जिनकी स्किन बिल्कुल क्लीन है उसे प्रोटेक्ट करने के लिए। फिर आप इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच कर्ड और इसका बनाएंगे आप फाइन पेस्ट। बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट है, आपको लेना है राइस का आटा, ठीक है, उसमें आपको ऐड करना है Cinnamon Powder, उसमें आपको ऐड करना है कर्ड। अच्छे से उसको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद आपको अपने पूरे फेस पे लगाना है। पिछले कुछ दिनों से मैंने परफॉर्म करके नहीं दिखाया, उसका रीज़न ये था क्योंकि मुझे भी बहुत ज़्यादा कंजेशन कोल्ड था, जिसकी वजह से मैं कोई भी चीज़ फेस पे अप्लाई नहीं कर रही थी। बट कमिंग डेज में अब दोबारा से मैं रेमेडी आपको परफॉर्म करके दिखाऊंगी। टिल then आप इसे इसी तरह से एंजॉय करिए, क्योंकि इनमें इतना परफॉर्म करने को है नहीं, आपको मैं प्रॉपरली ब्रीफ कर रही हूँ, आप बस इसे फॉलो करिए। लगा लिया, उसके बाद क्या करना है, आपको दो मिनट तक अपने चेहरे पे अच्छे से करनी है मसाज, ठीक है। ये इस रेमेडी का फर्स्ट स्टेप है। इसके बाद मैं सेकंड स्टेप पे आने वाली हूँ और ये मैं लेके आई हूँ आपके लिए थर्टी डेज चैलेंज। थर्टी डेज आपको इस रेमेडी को कंटिन्यूसली परफॉर्म करना है। अगर कोई दिन स्किप भी होता है तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हो गया तो हो गया, वो टेंशन नहीं लेनी। जैसे हम बोलते हैं ना, सुनना है तो सुन, नहीं तो दफा हो, तो सिमिलर वे में अपनी स्किन को बोलना है, भाई काम कर ले नहीं तो दफा हो, मैं टेंशन नहीं लेने वाली। और जिस दिन आपके माइंड में ये स्टेटमेंट आ गई ना कि मैं नहीं अब टेंशन लूंगी, कोई बात नहीं, झाइयाँ है ना हो जाएंगी ठीक, उस दिन आप देखना कि चाहे कोई रेमेडी है चाहे कोई ट्रीटमेंट है, उसका रिजल्ट डबल हो जाएगा। तीनों को मिक्स कर लिया, दो मिनट आपने स्क्रब कर लिया, उसके बाद आधा घंटा उसे फेस पे लगा रहने देना है, ठीक है। आधे घंटे के बाद आपको नॉर्मली जो है पानी से उसे वॉश करना है। उसमें किसी भी तरह का सोप या किसी भी तरह का फेस वॉश इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आपको लगता है कि कर्ड की वजह से हल्का हल्का चिपचिपापन वहां पे महसूस हो रहा है, ठीक है, तो फिर से आप थोड़ा सा राइस पाउडर लीजिए और जो राइस का आटा था उसको हल्का पानी से गीला करके फेस पे रब करेंगे तो जो मॉइस्चर वहां पे आया है, ठीक है, जो चिपचिपापन महसूस हो रहा है वो उसे भी कम्प्लीटली खींच लेगा, क्लीन कर देगा। अब बारी आती है स्किन को नरिश करने की, क्योंकि यार हाइड्रेट तो अब हमने कर लिया, स्किन को क्लीन भी कर लिया, बट पूरी रात किस चीज़ का वो अप्लाई करे फेस पे जिससे हमारी स्किन जो है मॉइस्चराइज हो जाए और हमें किसी भी तरह के नाइट केयर रूटीन की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है। आज के टाइम में अगर गूगल पे मैक्सिमम लोग सर्च करते हैं ना, how to maintain your skin, how to look younger, ठीक है, लेकिन हम वहाँ पे ना पुराने टाइम में हमारे आयुर्वेदा की जो महानता थी ना, हम उसे भूल गए कि कैसे पुराने टाइम में यार राजा महाराजा को दूध दही से ही नहलाया जाता था, कैसे वो अपनी स्किन की केयर करते थे, हम वो चीज़ें भूल गए। उन्हीं चीज़ों को दोबारा आपके बीच लेके आ रही हूँ ताकि आप अपनी स्किन को यार बिल्कुल हेल्दी कर पाओ और ज़्यादा यंग दिख सको। तो रात को आपको सिंपल है, आपको लेना है coconut oil, two to three drops coconut oil लेनी है और अपने पूरे फेस पे आपको करनी है मसाज लगभग पाँच मिनट प्रॉपरली। यहाँ पे नोज़ की साइड पे, अंडर आई पे, यहाँ पे जो मेरे पेशेंट हैं जिन्हें लगता है कि वो ट्रीटमेंट ले रहे हैं वो मिरेकल ऑयल अप्लाई करते हैं, मैं आप लोगों को भी कहूँगी अगर आप ये रेमेडी स्टार्ट कर रहे हैं जस्ट वन मंथ के लिए, ठीक है, आप कोकोनट ऑयल से इवनिंग के टाइम पे मसाज करिए और दो घंटे बाद वॉश कर लीजिए और रात को आप मिरेकल ऑयल अप्लाई करिए। आप इस रूटीन को फॉलो करके देखिएगा, आपको जो मिरेकल रिजल्ट मिलेगा ना, आप खुद हैरान रह जाएंगे। जिन लोगों को डार्क सर्कल है आपको उसमें डिफरेंस देखने को मिलेगा। आयुर्वेदा में बहुत पावर है, हमारे घरेलू नुस्खों में बहुत पावर है, बट the thing is कि हमें कुछ हमेशा हाइलोरिक एसिड, ठीक है, नायासिनामाइड, मतलब हम ना ऐसे ऐसे विटामिन ए, रेटिनोल के ड्रॉप्स आ गए, विटामिन सी सीरम, हम ये चीज़ें ढूंढने लग गए। भाई ये ट्रेंड अभी शुरू हुआ है, पहले कभी ये ट्रेंड नहीं था। और इसके साथ सबसे बड़ा मूल मंत्र है कि जब आप इस चैलेंज को करेंगे तो आपको साथ में कोई ना कोई डिटॉक्स ड्रिंक ज़रूर लेनी है। जैसे नॉर्मल पानी पीजिए, एक बॉटल रख लीजिए, उसमें दो तीन पुदीने के पत्ते डाल के रख लीजिए और उसे धीरे धीरे करके सिप सिप करके पूरा दिन पीते रहिए, क्योंकि डिटॉक्स होना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पुराने टाइम में भी हम जो है चटनी के साथ रोटी खा लेते थे, अब लोगों को लगता है ये बहुत ओल्ड फैशन हो गया, नहीं खाते हैं, ठीक है, स्टैंडर्ड लो लगता है जो लोग चटनी या नमक के साथ रोटी खाते हैं। लेकिन हम भी जब छोटे थे तो कई बार क्या होता था, मम्मी चपाती के ऊपर चटनी लगाते थे, हल्का सा नमक डाल दिया, रोल करके खा लिया, वो हमें हेल्दी रखता है और हमारे गट को हेल्दी रखता है। तो कहने का मतलब यह है कि रेमेडीज़ करिए, लेकिन उसके साथ अपने गट को भी अच्छा रखिए, ताकि गट की एब्जॉर्प्शन से आपकी बॉडी को जितनी एनर्जी चाहिए, जितने न्यूट्रिएंट्स चाहिए, जितने मिनरल चाहिए, जितने असेंशियल अमाइनो एसिड चाहिए जो आपके खाने में है, वो प्रॉपरली एब्जॉर्ब हो पाए। जब उनकी एब्जॉर्प्शन अच्छी होगी तो डेफिनेटली आपकी स्किन ऑटोमेटिकली Glow करना स्टार्ट कर देगी। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने एक्सपीरियंस। यार हम क्या है ना, हम सोचते हैं हमें फ़ायदा हो गया, हम किसी को ना बताएं, पता है ये बहुत नेगेटिव सोच है। हमें फ़ायदा हो रहा है ना, आगे दस लोगों को बताइए, क्या पता उनकी दुआएं आपको काम कर जाए और बेहतर तरीके से। और सबसे बड़ा मूल मंत्र जाते जाते ये, इसको शांत रखिए, पॉजिटिव रखिए। जितना आप खुद से पॉजिटिव रहेंगे ना, रेमेडी या ट्रीटमेंट उतना अच्छा काम करेगा। अगर आप किसी भी बीमारी से परेशान हैं, थक चुके हैं, आप एक बार इस नंबर पे कांटेक्ट करके देखिए, ट्रीटमेंट स्टार्ट करके देखिए, आपको जो रिजल्ट मिलेगा ना, आप खुद हैरान रह जाएंगे। आप लोगों ने upasana ki duniya को बहुत प्यार दिया है, आगे भी इसी तरह से प्यार देते रहें। अगर आप 10 तारीख से पहले नवारा ट्रीटमेंट लेना चाहते हो तो 2000 की जगह आपकी सिटिंग 1800 है। आप आगे की सिटिंग भी ऑफर प्राइस में बुक कर सकते हैं, तो इससे बेस्ट ऑफर नहीं आने वाला है। अगर आप बुकिंग करना चाहते हो तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप लोगों ने upasana ki duniya को बहुत प्यार दिया है, आगे भी इसी तरह से देते रहें। upasana ki duniya को बहुत सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।